ग्योड मोडिकीयर मोर्निंग प्रेंट्स तो तो यह आज हूं आपको श Greg कर डाम मोडी खाने जा रहे हैं तो यह देख Niger होंगी आप इसे चांदी बड्रे दने हुए है तो सलक हुए heads करते हैं । तो पास काटोरिया तो इसको दिखाते कि इसे हमेंद पूजायी जिसमें काटोरिय कितने कारे यह कभी-कभी बर्तन धड़े मैं नहीं सकते है्हा तो ऊसको थी टाइटा क्लें tomeye बिलापना चाहिए करना चाहिए और इसको अमेश्य टैट करके आप बंद करिके कि सिंवर हो धीक नहीं तो यह बस मेरे में को टू से 3 मिनट्ट से लगेंगे तो अव्य bloque और यह जब तक पानी ब्लेक ना हो आप इसको तब तक यूज़ करिए तो यह पानी बहुत चलते हैं गाइट फ्रेंट इसको में एक दो मिनट और चुड़ना होगा तो त्रेंट से बहुत ही अच्छा सिर्वर ट्रिप एक बर आप भी ठ्वाई करिए यह काली से काली चांदी को भी बहुत ज़ल्दी करता है और ली टू-3 मिनट में उससे ज्यादा समय नहीं लेता है यह और इसके बाद हम यह कटोरिया भी क्लीन करके दिखाएंगे जो कि हमेश्वा हमारे पुजा में यूज होती है और इसको जब भी यह क्लीन हो जाए तो इसको पानी से वाश करना नहीं भूले थोड़ा सा 30 सेकेट इसको मौत छोड़ते हैं विकास यह बहुत ही काली थी चांदी बहुत दिन से रखी थी बट कितनी आप देखना है कितनी इजी तरीके ते यह मेरा क्लीन हो गया है चांदी की कटोरी तो ऐसे आप भी क्लीन कर सकते हैं हमेशा तो इसमें कोई ब्रस नहीं चलाना पड़ता है नहीं कुछ रगड़ना पड़ता है बसे इसमें डालिए और एक-दो मिनेट तक छोड़ दीजिए और यह हमारा क्लीन हो जाएगा फिर इसको फिर मैं आपको क्लीन करके दिखाते हूं यह बहुत बड़ इसको पानी से जरूर अज़िए समाफ करना क्लीन है और चुकि इसकी बीपी प्राइस है तू हैंड़ेट टून्टी या फेफ्टीन ऐसी है और यह मार्पी है यह तू हैंड़ेट फोर्ती सामिंट की तो कितना प्यारा यह है कितनी अच्छी से क्लीन हो गया है इसको वाश कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाती हूं तो गाइस इसको मैंने क्लीन कर लिया वाश करके इसको मैंने पोच लिया आप भी देखे जैसे नियू जैसे लग रहे है नहीं चांदी की कटोरी बिलपल और यह तो आपने देखा था यह बहुत ही काली थी बहुत सारी थी तो कितनी इजी वेयर में हम लोग यह सिल्वर ट्रिप मोधी केर का यूज करके कितनी जी वेयर में हम अपने चांदी की बरतनों को पूजा की बरतनों को पायल को बिच्छयों को अराम से साफ कर सकते हैं तो आई होप आपको मेरा यह डेमो पसंद आया होगा तो नमस्क्री